Hello everyone, welcome to Daily Digest. मेरा नाम अपर्णा है। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ के द्वारा एक रिपोर्ट आई है। रिपोर्ट किस बारे में है? तो स्लेवरी के बारे में। रिपोर्ट है Global Estimates of Modern Slavery report, जिसमें इस बार का जो टॉपिक है आपको वो रहा है फोर्स्ड लेबर और फोर्स्ड मैरिजेस का। स्लेवरी हम जानते हैं बहुत पुरानी बात है, उन्नीसवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं शताब्दी में होती थी। ज़बरदस्ती लोगों को जो है, अ, काम करवाने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान दास बनाकर ले जाया जाता था। पर यह प्रथा अभी भी कंटिन्यू है। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो स्लेव्ड तरीके से जो है, अ, लेबर के रूप में काम करते हैं या मैरिज करवाया जाता है उनका ज़बरदस्ती, ताकि उनको दास बना के, सेवक बना के रखा जाए। ठीक है, इस रिपोर्ट में क्या है, किस तरह की बातें की गई हैं, कौन-कौन सा कैटेगराइजेशन किया गया है लेबर्स का, इन सब के बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। शुरू करते हैं। सो, 2021 की जो Global Estimate of Modern Slavery report आई है, इसके अनुसार ये आईएलओ के द्वारा रिलीज्ड है और ये एक स्पाइक या ऊंचाई या बढ़ोतरी देखी गई है फोर्स्ड लेबर के केसेस में। ठीक है, अगर हम अंतर्राष्ट्रीय श्रम जो संगठन है उसकी बात करें तो उसकी स्थापना 1919 में ही हुई थी और श्रमिकों से रिलेटेड कोई भी मामला हो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो ये संस्था उसको डील करती है, नियम बनाती है। अगर कहीं उनका शोषण हो रहा है तो उसके विरुद्ध जो क्या उसको किस तरह से ठीक करना है, मजदूरों के हित में किस तरह से कार्य हो, इन सब का ये संस्थान ध्यान रखती है। ठीक है, तो इसमें बताया गया कि वर्ष 2021 में 50 मिलियन लोग जो हैं वो Modern Slavery में रह रहे हैं, जिसमें से 28 मिलियन जो है फोर्स्ड लेबर लोग हैं जिनको जबरदस्ती काम में लगाया गया है। वहीं 22 मिलियन ऐसे लोग हैं जिनकी जबरदस्ती शादी कराई गई है। आप जानते हैं कि शादी एक बहुत बड़ी चीज़ है हमारे समाज, भारतीय समाज में, पर शादियां कई तरह की होती हैं। इन शादियों में क्या होता है कि लड़की की बिना मर्जी से उसकी शादी करा दी जाती है और उसको वो माहौल नहीं मिलता, इस कारण उसको अपनी ज़िंदगी जो है एक दासी की तरह किसी के अंडर बितानी पड़ती है। ठीक है, तो 22 मिलियन ऐसी महिलाएं हैं। Modern Slavery की बात करें तो पिछले 5 सालों में ये एक्सपोनेंशियली बढ़ गया है। मतलब क्या है, 2 गुना 4 गुना इस हिसाब से बढ़ गया है। ठीक है, जैसे हमने देखा ना कि 50 मिलियन लोग इसमें अभी भी काम कर रहे हैं दास जैसे।
2016 की बात करें हम, जब लास्ट एस्टिमेट इसका आया था, उसकी तुलना में अभी 10 मिलियन ज़्यादा लोग जो है वो Modern Slavery के शिकार हो चुके हैं। आगे देखते हैं क्या है रिपोर्ट में। अब इसमें अगर हम फोर्स्ड लेबर की बात करें Modern Slavery में, तो जो आधुनिक दास है उसमें जो सबसे खराब स्थिति है जिनकी, वो है आपको महिलाएं और बच्चे। और इसमें सबसे ज्यादा एक जो बात है जो सामने आई है वो ये है कि ये सभी देशों में होता है, all countries across the world regardless difference in the ethnicity, culture and religion. कोई फर्क नहीं पड़ता क्या धर्म है, क्या समाज का जो है रवैया है, या किस तरह का जो है सोच है उस समाज का, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लगभग विश्व के हर देश में ये दास प्रथा जो है आज भी उतनी ही देखने को मिलती है। इसका फॉर्म बदल गया है पर जो लोग हैं उनकी स्थिति अभी भी दासों वाली ही है। अब केवल हम फोर्स लेबर की बात करते हैं जिनको जबरदस्ती जो है उस कार्य में लगाया गया है। सो 52%, बावन प्रतिशत जितने भी फोर्स लेबर है ना, ये अपर मिडिल और हाई इनकम कंट्रीज में देखे गए हैं। वैसे क्षेत्र जो आपको, वैसे देश जो जिनका आय का स्तर काफी ऊपर है। पचपन बावन प्रतिशत जो है जबरदस्ती जिनको कार्य में लगाया गया है वैसे लोग इन्हीं देशों में हैं। और इसमें से भी टोटल का छियासी प्रतिशत, एटी सिक्स परसेंट जो है वो निजी क्षेत्रों में, प्राइवेट क्षेत्रों में देखा गया है। ठीक है, उसके अलावा कॉमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन वो तिरसठ प्रतिशत होता है इन फोर्स्ड लेबरर्स का। एक तरफ तो उनको दयनीय स्थिति में कार्य कराया जाता है, उनको वो वेतन नहीं मिलता है, वो मानक नहीं है कि किस मानकीय स्तर पर उनको काम करना है। दूसरी तरफ जो है वो लोग शारीरिक शोषण का भी शिकार होते हैं। ओके, आगे देखते हैं। अब बात करें जबरदस्ती शादी की, फोर्स मैरिज की, तो लगभग छह दशमलव छह मिलियन ऐसे लोग हैं जिनकी जबरदस्ती शादी करा दी गई है। इसमें एडिशन हो गया है 2021 की तुलना में। ठीक है, जब 2016 से के एस्टीमेट से हम कंपेयर करेंगे, 2016 में जितने लोग थे उससे अभी 6.6 मिलियन लोग और ज़्यादा बढ़ गए हैं जिनकी ज़बरदस्ती शादी कराई गई है। आपको पता है ना कि कोविड महामारी के दौरान दो ही चीज़ें बहुत ज़्यादा हुई हैं, शादियां और बच्चे। तो इस वजह से भी फोर्स लेबर का जो केस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है।
More than 85% of force marriage जो है वो फैमिली प्रेशर के कारण हुआ है, और सबसे ज्यादा जहां विवाह हुआ है वो है आपको अरब स्टेट्स में, ठीक है। माइग्रेंट्स वर्कर की बात करें, क्योंकि हम जानते हैं कि कोविड महामारी के दौरान जो लोग एक स्थान से दूसरे स्थान कार्य करने जाते हैं उनकी स्थिति और दयनीय है। सो, तीन गुना ज्यादा ऐसे फोर्स लेबर है जो किसी देश में कार्य कर रहे हैं अभी के दिनों में, वो ऐसे लोग हैं जो नॉन माइग्रेंट हैं, ठीक है। माइग्रेंटों की तुलना में वहां रहने वाले लेबरर्स की संख्या ज्यादा है, ठीक है। और इसका मेन वजह क्या है कि माइग्रेशन से संबंधित जो नियम है वो काफ़ी ख़राब है, उनको ढंग से नहीं रखा गया है। इस वजह से अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे स्थान पर पहुंच जाता है एक माइग्रेंट के रूप में, तो वहां से वो व्यक्ति निकल नहीं पाता और इस वजह से वो वहीं रहने लगता है। वहाँ की जो इस परिस्थिति में उसको जो कार्य मिलता है, जितना वेतन मिलता है, वो न चाहते हुए भी दास बन के उस देश में कार्य करने लगता है। अब इस रिपोर्ट में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने कुछ रिकमेंडेशंस की हैं कि किस तरह से इस स्थिति में सुधार किया जा सकता है। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि जो लॉज हैं और जो लेबर इंस्पेक्शन है उसको ढंग से किया जाए, जितने भी श्रमिकों से संबंधित नियम और कानून है उसका पालन किया जाए। दूसरा, स्टेट इम्पोज्ड फोर्स लेबर को खत्म कर दिया जाए। कई बार ऐसा देखा जाता है ना कि स्टेट जो है प्रमोट करते हैं, इस चीज को खत्म करने की बात की गई है। उनको सामाजिक सुरक्षा दी जाए, क्योंकि हमने देखा ना कि जितने भी फोर्स लेबर है उसमें से तिरसठ प्रतिशत लोगों का शारीरिक शोषण हुआ है, तो सामाजिक सुरक्षा कहीं भी उनके पास नहीं है। फोर्स्ड लेबर का ये मतलब है कि वो आपकी अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, आप जैसे मन करे उसका वैसे यूज करो, वो कुछ बोल भी नहीं सकता, उसका विरोध भी नहीं कर सकता, ठीक है। फिर promoting fair and ethical recruitment, किसी का भी अगर आप काम पे रखो तो उसका चयन आप बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से करो और जो भी आपका वैल्यू है आप उस चीज को प्रमोट करो। वोमेन्स, स्पेशली वोमेन, गर्ल और जितने भी वल्नरेबल कमिटीज है ना, उनको खासकर पहचान कर जो भी आवश्यकता है उनकी पूरी की जाए, ताकि वो किसी भी तरह के कार्य के लिए किसी भी जबरदस्त जबरदस्ती शोषण का शिकार न होके वो कार्य भी करे तो अपनी मर्जी से और उनको वो हक मिले, ठीक है। सो, इस टॉपिक में बस इतना ही था। Thank you so much.